हलो बच्चों, देखें, आज हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं, उसका नाम है कन्यादान और कन्यादान लितु राज जी की लिखी भी कविता हैं लितु राज जी का थोड़ा परिचे देख लेते हैं रितु राज का जन सन 1940 में परतपर में हुआ राजस्तान में स्वी विद्याले जयपूर से उन्होंने अंग्रेजी में एमे किया 40 वर्सों तक अंग्रेजी साहीति के अध्यापन के बाद अब सेवा निवर्ती लेकर भी जयपूर में रहते हैं उनके अब तक आठ कविता संग्रह प्रकशित हो चुके हैं जिनमें एक मरण धर्मा और अन्य पुलपर पानी सूरत नीरत और लिल्ला मुखारविन प्रमुख हैं उन्हें सौमदत, परिमल सम्मान, मेरा पुरुषकार, पहल सम्मान तता बिहारी पुरुषकार मिल चुके हैं मुख्यधारा से अलग समाज की हासिये के लोगों की चिन्ताओं को वितुराज ने अपने लेखन का विसे बनाया है उनकी कविताओं में देनिक जीवन के अनुभव का यथार्त और वे अपने आसपास रोज मर्रा में गटित होने वाले सामाजिक सोसन और विडमनाओं पर निगाहें डालते हैं यही कारण है कि उनकी भासा अपने परिवेश और लोग जीवन से जुड़ी वी हैं हमारा जो पाठ है उसका नाम है कन्यादान कविता में मा बेटी को स्त्री के परंपरागत आदर्स रूप से हटकर सीख दे रही हैं कवि का मानना है कि समाज व्यवस्ता द्वारा स्त्रीयों के लिए आचरन समंदी जो प्रतिमान गड़ ले जाते हैं वे आदर्स के मुलम्मे में बंदन होते हैं कोमल्ता के गोरों में कमजोरी का उफास छिपा रहता है लड़की जैसा नय दिखाई देनी में इसी आधर्सी करण का प्रतिकार है बेटी मा के सबसे निखट और उसके सुख दुख की साथी होती है इसी कारण उसे अंतिम पूजी कहा गया है कविता में कोरी भावता नहीं बलकि मा के संचित अनुभों की पीड़ा की प्रामानिकता अभिविक्ती है इस छोटी से कविता में स्त्री के जीवन के प्रति रितुराजी की गहरी समेदन सीलता व्यक्त हुई है कितना प्रामानिक था उसका दुख उसका सब्दया है लड़की की मा के लिए लड़की को दान में देते वक्त जैसे वही उसकी अंतिम पूजी हो यानि कि जब लड़की का कन्यादान हो रहा है तो उसकी मा का दुख कहने की बात ही नहीं है इतना दुख उसको होता है कि जैसे वो अपनी जीवन की जो सारी पुंजी है अपनी जीवन का जो सारा अर्जन किया हुआ है वो क्या कर रही है दान में दे रही है तो लड़की के कन्यादान के समय उसका दुख जो होता है वो हम सब को पता है उसकी मा को क्या दुख था कि लड़की अभी सयानी नहीं थी अभी इतनी भोली और सरल थी कि उसे सुखा आबास तो होता था लेकिन दुख बाचना नहीं आता था अनिकि लड़की जब लड़की अभी क्या है सयानी नहीं थी सयानी का मतलब अभी इतनी समझदार नहीं थी तो इसमें वो कहना चाहती है कि मैं जब अपनी उसकी मा ने अपनी बेटी के विवहाई के समय उसे विदा किया तो उसे क्या लगा कि जैसे अपने जीवन की सारी कुट्री क्या थी अभी सयानी नहीं थी समझदार नहीं थी उसे संसार की चालाकी को समझने के अभी समझ नहीं थी अभी वह भोली थी उसका स्वभा विल्कुल सरल था उसे सुखा अबास तो होता था यानि वह खुश किसमें किसमें नहीं है उसकी खुशी का तो उसको पता चलता था, लेकिन दुख बाचना नहीं आता था, लेकिन दुख क्या होता है, इस चीज की उसे भी समझ नहीं थी, संसार की चालाकी की समझ नहीं थी, ससराल पक्स के कठोर, उसकी कठोर सच्चायों का उसे आभास नहीं था, उसमें बहुत सरलता थी, बहुत ही भोलापन था, कि उसे सुख क्या है ये तो पता है लेकिन दुख क्या है दुख किसे कहते है यह उसको पता नहीं था आगे देखो पाटिका थी वह धुंदले प्रकास की पाटिका थी वह धुंदले प्रकास की कुछ तुकों और कुछ लेवद पंग्तियों की यानि कि वह तुकों और लेव से बंदी कावे पंग्तियों को पढ़तो सकती थी तुक और ले जो कावे की पंग्तिय होती हैं उनको वो पढ़ तो सकती है लेकिन उनका अर्थ क्या है ये है अभी उसको पता नहीं था कावे पंग्तियों को वो पढ़ना तो जान दी थी लेकिन आज से क्या है इसका कि विवाहर में केवस सुरिले और मोहक पक्स का तो उसे पता था अगर भी विवा में अच्छे ची बते हो रही है मोःक पक्स लगए था उसको अच्छे-चे लग रही थी सब वो तो उसको पता है लेकिन ये क्या है कि हो byâr उससे आगे का जो दुख था उसको वह पता नहीं था कि अब जब लड़की वहां से जा रही है तो उसकी मां उसको क्या सीख दे रही है कि मान कहा पानी में जांकर अपने चेहरे पर मत रीजना अपनी बेटी को वो सीख देते हुए कहती है कि जब भी तुम पानी में अपने आपको देखो तो अपनी सुंदरता के उपर खुश मत होना कि मैं इतनी सुंदर हूँ अपने सुंदर्य पर प्रसंद मत होना आग रोटिया सेकने के लिए है जलने के लिए नहीं साथ ही उसको वो सावधान करती है और कहती है कि आग से भी तुम्हें सावधान रहना है जिस आग से रोटिया सेकी जाती है वही आग जलाने का काईरे भी करती है तो अपने जीवन क फ्रति तुम्हें क्या करना है ? हमेंसा सचेत रहना है यह क्योंकि आग क्या है रोटिया शेकने के लिए उस आग से अपने आपको कभी भी नुकसान मत पहूंचाना क्योंकि लड़की अपने ससुराल जा रही है तो उसकी मां उसको सीख दे रही है कि भी तुम्हें सेसुराल में कैसे करना है क्या करना है एक तो अपने संदर्य पर कभी भी खुश मत हो ना अपने आपको पाने में देखकर अपने संदर्यता फिर कभी घमन मत करना आग रोटिया सेखने के लिए है उस आग से तुम अपने आपको कभी भी नुपसान मत पहु वस्त्री के लिए एक कमजोरी है और उस कमजोरी को तुम कभी उभरने मत देना और कहती है कि तुम वस्त्र अपने सुन्दर कपड़ों के उपर अपने अभुशुनों के उपर कभी में मोहिद मत होना आगे देखो माने कहा लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देन तो अब वो कह रही है कि लड़की होने का मतलब क्या है कि तुम लड़की लड़की होने का मतलब सलसार में लोग क्या कहते हैं लड़की जो होती है वो क्या होती हैं कमजोर होती है लेकिन तुम लड़की हो लेकिन कमजोर दिखाई मत देना कभी भी अर्तियाचार किसी के सोसन को तुम सहिन मत करना लड़की को कभी कमजोर न समझा जा सके ऐसी तुम सलह फुरस्तोट करना मान ने अपनी लड़की को सलह दि कि तुम मन से तो लड़की की तरह है भोली और निश्चल रहना परंतु इस जगत से इस अंसार से हमेशा सावधान रहना अपनी सरलता कभी प्रकट मत होने देना वड़ना लोग तुम्हें क्या समझेंगे मूर्ख समझेंगे इसलिए मानने का क्या कहा कि तुम लड़की होना पर लड़की जैसे कभी भी दिखाई मत देना एक बार केवल इसका हिंदी नवा देख लो इस कविता में कण्यादान के समय मा अपनी बेटी को स्त्री के आदर्स के रूप से हटकर क्या सीख दे रही है कि इसमें कोरी भावलता नहीं बलकि अपने मा के संचित अनिभूव की पीड़ा भी है जब मा ने अपनी बेटी के विवाह के समय उसे विदा किया तो उसे क्या लगा कि जैसे वो अपने सारी अन्तिम पुन्जी जो अपने पूरे जीवन में उसने अर्जित की थी उसको अब वो दान में दे रही है और उसको अपने बेटी का कण्यादान करते वे बहुत ही दुख हो रहा था और उसका दुख क्या था स्वभाविक था क्योंकि बेटी अपने मा से ही अपने सुपदुख की बात कहती है मा दुखी थी क्योंकि उसकी पुत्री अभी सयानी नहीं थी समझदार नहीं थी अभी इतनी बोली और सरल थी कि संसार की चालागों का उसे आभास नहीं था सुख़ तो उसे पता चल रहा था खुशियां उसे हो रही थी लेकिन उस खुशि के बाद उसे किन-किन कठिनायों का सामना करने पड़ेगा वो बाते उसे अभी समझ में नहीं आ रही थी उसमें सरलता थी, बोला पन था सुख क्या है यह उसको पता भी था किन तो दुख किसे कहते हैं यह अभी उसे कुछ पता नहीं था वह, तुको, और, ले से बंदी कावे के पंग्तियों को पढ़ना तो जानती थी लेकिन इन पंग्तियों का आशे क्या होता है इनका अर्थ क्या होता है वह उसे समझ में नहीं आ रहा था उसको समझ उसके नहीं थी इसका मतलब यह है कि विवहा के जो सूरेले और मोहग द्रश्य उसको देखने को मिल रहे थे उससे उसको खुशी तो हो रहे थी लेकिन उन मोहग द्रश्य के बाद की जो कठिनाईय थी उसका भी उससे आभास नहीं था उसकी माने कहा मा कहती है कि वेटी जब तुम पानी में देखो तो अपने सुंदर्य पे कभी भी प्रसन मत होना साथ ही उससे आग से भी सावधान करती है और कहती है कि जिस आग से रोटिया से की जाती है उससे तुम हमेसे सावधान रहना उस आग से कभी भी जलना मत क्योंकि आग क्या है जलाने का कारे भी करती है इसलिए अपने जीवन को कभी भी आज से हानी मत पहुंचना इसके बाद मा अपनी बेटी से कहती है कि आबुसन्ञ और वस्थर क्या है स्त्री के लिए मोहा की बंदन है तो इनके बंदन में तुम कभी भी मत बनना और अपने आबुसन्ञ वें कभी मोहा मत करना तुम्हें उसे स्ने होगा लेकिन वो तुम्हें अपने बंदन में क्या करेंगे जकर लेंगे ससुराल में रहकर तुम हमेशा लड़की की मरियादा में रहना मरियादा परा आचरन करना लेकिन सामाने और कमजोर लड़की की तरह कभी भी अपने उपर हो रहे अत्याचार को स समझा जा सके माने अपने लड़की को सलाय दी कि तुम मन से लड़की की तरह भोली और सरल और निश्चल तो रहना परंतु लोग वहवार में सावधान रहना अपनी सरलता को कभी प्रकट मत होने देना और लोग तुम्हें क्या समझेंगे मुर्ख समझेंगे इसलिए उसकी म अपने उपर होने अपने उपर होरे अर्तियाचार अपने उपर होरे सोशन का तुम डटकर सामना करना और उनका जवाब भी देना इसका हिंदी नुआद भी करना है और किस्टन आंसर भी करने हैं तैंक्यू झाल